Hello my beautiful viewers, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, खुशामदीद। आप सभी का चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है, दुआ है कि आप सभी लोग खैरियत से हो। दोस्तों, आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा, इसलिए अगर आप चाहें तो वीडियो की स्पीड इंक्रीज़ करके देख सकते हैं। सो बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जो भी बात करनी होगी वीडियो के अंत में करूँगी। और इस वीडियो का टाइटल बता दूँ, एक कश्मीरी पत्थरबाज से जानिए देशभक्ति के सही मायने, Wajahat Farooq Bhat, Josh maati से ये वीडियो है। बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्लीज़ वीडियो को अंत तक देखिएगा, क्योंकि आज के समय में जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है वो है देशभक्ति से ज़्यादा अन्य बातों की, अन्य चीज़ों की, अन्य दलों की भक्ति। अम, और अलग-अलग फील्ड में हम देख ही रहे हैं उसकी वजह से क्या-क्या समस्याएं हमारे देश को फेस करनी पड़ रही हैं। सो खैर देखते हैं एक कश्मीरी पत्थरबाज से जानिए देशभक्ति के सही मायने। So one two three and start.
Hi, uh, this is Wajahat Farooq Bhat uh, from Baramulla, Kashmir. I am a social activist, but जो ये जर्नी मेरी रही है, नॉट uh, ये डायरेक्टली सोशल एक्टिविस्ट में नहीं बना, एक्टिविस्ट नहीं बना हूँ मैं। जब कश्मीर की बात आती है, जब हम कश्मीर की कश्मीर का जिक्र करते थे in 2008, 2010, 2012 and after that, जब कश्मीर के हालात आप देखते थे, कश्मीर के हालात देखते देख के डर लगता था कि दैट कश्मीर के हालात ऐसे कैसे हैं, तो उनको देख के डर लगता था। बट एक इंसान उठा और हम जैसे लोग जो यहाँ पे रहते थे हमारे लिए कैसा था, तो मैं वो आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ आप सभी के साथ। So I will tell you that I am a former stone pelter, hard core stone pelter, जो यकीन करता था कि दैट बस मेरी लाइफ का मकसद यही है पत्थर फेंकना, मेरी लाइफ का मकसद यही है कि दैट पत्थर पत्थरबाजी करूं और उसके बाद मैं गन उठाऊं। तो मेरे सबसे जो लास्ट वाला ड्रीम था, जब कोई यहाँ पे, जब मैं किसी और से बात करता हूँ तो वो ये सोचता है कि दैट मैं किसी कंपनी में बात करूँ, जॉब करूँ, वहां पे पहले मैनेजर की पोस्ट में आ जाऊं, फिर डायरेक्टर बन जाऊं, तो ऐसे प्रमोशन हो जाऊं। बट मेरी लाइफ का, नॉट ओनली मेरी बट अक्रॉस बहुत सारे ऐसे युवा थे, हमारे दोस्त थे कि जिनका यही था कि दैट हमने स्टोन पेल्टिंग करनी है, स्टोन पेल्टिंग के जब आगे बढ़ जाएंगे हम एक गन उठाना है, हमने शहीद होना है, हमने मरना है इस इस मुल्क के लिए, इस कश्मीर के लिए। तो ये नैरेटिव हमें बचपन से सिखाया गया, बचपन से हमने देखा कि दैट यही चलता आ रहा है और हम इसी में पले बढ़े। तो यही नैरेटिव चला चलते चलते हमने इस आ, अपनी जिंदगी बिताई। तो सबसे बड़ी बात मैं क्या बताऊंगा आपको कि दैट जब हमने पहला स्टार्ट किया था, जब कोई यहाँ पे स्टोन स्टोन पेल्टिंग करता था तो हमें आ, बहुत कम ऐसे लोग होते कि जब जिनको अपने हीरो, जो अपने रोल मॉडल बनते आ, मानते हैं, जिनको हमें लगता है कि दैट हमने आ, जो मेरा रोल मॉडल था वो वो था कि जो स्टोन पेल्टिंग में फ्रंट करता, जो वो मेरा रोल मॉडल वो था। और नॉट ओनली मेरा रोल मॉडल, जो हमारे साथ हजारों के तादाद में लोग जो स्टोन पेल्टिंग करते थे, उनका रोल मॉडल वो था कि जो स्टोन पेल्टिंग करके गन उठाता या सिक्योरिटी फोर्सेस की गाड़ी पे पत्थर मारता या किसी गाड़ी को जलाता, हमारे लिए वो रोल मॉडल था। बिकॉज यही इस सोसाइटी ने हमें, यही इस जगह पे रह के हमने सीखा कि यही हमारा रोल मॉडल, यही हमारे रोल मॉडल है। और हमारी जिंदगी का मकसद यही था कि दैट हमने क्या करना है, बड़े होके क्या करना है, गन उठाना है, जिहाद करना है, लोगों से आ, मतलब लड़ना है, बस मरना है, मरने के बाद हमें क्या करना है, जन्नत मिलेगी। तो यही हमारी लाइफ थी। हमने नहीं पता कि दैट कश्मीर के बाहर क्या है, पूरी दुनिया में क्या चल रहा है, बाकी जगहों पे क्या चल रहा है। हमें यही लगता कि पूरी दुनिया हमें देखती है। तो ये गलत नैरेटिव हमें दिखाया जाता था, हमें पढ़ाया जाता था। इसी को चलते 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 बहुत सारे लोगों की लाइफ डिस्ट्रॉय होगी। बट मैं you know कहते हैं कि दैट जब आप कोई ऐसा you know रास्ता मिलता है, कोई ऐसा आपको इंसान मिलता है कि दैट अगर आप गलत इंसान, गलत सोहबत में गलत काम करते हैं, तो आपको कोई ऐसा इंसान मिलता है कि जब आपको मतलब एक इंस्पायर करता है कि नहीं, आप उस गलत रास्ते को छोड़ो और अच्छे ट्रैक पे आ जाओ। तो मेरी भी लाइफ ऐसी है। जब मैं स्टोन पेल्टिंग करता था, जब मैं अपनी अप, अपने बारे में बताऊं कि दैट मेरी लाइफ कैसे चेंज हुई स्टोन पेल्टिंग से, former stone pelter currently right now activist, social activist. मैं अपने बारे में बताऊं कि दैट एक टाइम पे क्या हुआ था, जब हर कश्मीर में 2014 में, 2012 में, 2010 में हर जुमा पे, हर फ्राइडे में यहाँ पे फ्राइडे प्रेयर्स होती थी और हर जगह यहाँ पे प्रोटेस्ट होते थे, हर जगह यहाँ पे जुमा के दिन यहाँ पे स्टोन पेल्टिंग होती थी। तो ऐसे करके कि एक हमारे बारामूला में क्या हुआ था कि स्टोन पेल्टिंग हो रही थी, तो हमारे वहां पे जो स्पीच करते थे, जो जिहाद का हमें पार्ट पढ़ा, जो आजादी का पार्ट पढ़ाते थे हमें कि आजादी आपको चाहिए, वो आजादी मुझे अभी तक नहीं पता कि वो आजादी है क्या। आजादी उनके लिए ये थी कि हमें सिक्योरिटी फोर्स पे पत्थर मार रहे हैं, आजादी उनके लिए ये थी कि हमें गाड़ियां जलानी, आजादी यह है कि हमने पूरे रोड ब्लॉक कर रहे थे। तो मेरा भी यह था कि नहीं यही आजादी है। बट जब मैंने देखा कि दैट जब हम निकले प्रोटेस्ट करने, जब हम स्टोन पेल्टिंग कर रहे थे, उनके घर तक पहुंचे, उनके घर पे पहुंचे, तो ही जब उसका भी बेटा निकला वहां से, I remember that day in 2014 जब मैं ट्वेल्थ क्लास में था, कि जब हम एक प्रोटेस्ट वहां से जा रहा, एक जुलूस जा रहा था वहां से, कि that he slapped his son. तो हमारे दो तीन बंदे आए वहां पे, बोला कि आपने इसको क्यों मारा, बोला कि that he is preparing for NEET JEE के लिए वो प्रिपेयर प्रिपरेशन कर, कर रहा है। अगर कल को यही वहां पे स्टोन पेल्टिंग में फंस गया, इसका एफआईआर होगा, तो ये डॉक्टर नहीं बनेगा कल को, ये इंजीनियर इंजीनियर नहीं बनेगा कल को। तो हमारा ये हमने भी सोचा कि दैट अगर इनको यही, अगर ये आ, कल को इंजीनियर बन सकते हैं, डॉक्टर बन सकते हो, हम क्यों नहीं बन सकते? अगर इनका बेटा इंजीनियर बन सकता, अगर यही रास्ता सही है, तो ये इंसान हमें क्यों ये रास्ते, इस रास्ते पे क्यों चला रहे? तो उस टाइम मैं सोचा, और मेरे, मैं आपको बता रहा हूं कि मेरे दो छोटे भाई है, और जब बात होती है कि दैट आजादी की बात होती थी, हमें लगता है कि एक एक इंसान को जो भी घर में है उसको साथ मिलके हमें लेना है, इस आजादी में पार्टिसिपेट करना है। मेरा दूसरा छोटा भाई एट that time वो टेंथ क्लास में था और दूसरा नाइन्थ क्लास में था, और हम तीन भाई है, तो हम तीनों भाई उसके उस टाइम क्या कर रहे थे, स्टोन पेल्टिंग में जा रहे थे। और मेरे और भी दोस्त थे। जब मैंने देखा कि दैट ये ही स्लैप्ड his son, तो मुझे ये इसलिए कि दैट इसको एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना है, ये इंजीनियर बनना है, तो मेरा दिमाग मेरा क्या हमारे लिए ये हम इंजीनियर नहीं बन सकते, हम डॉक्टर नहीं बन सकते, क्या हमारा हम हमारे ड्रीम्स नहीं है, हमारे सपने नहीं है कि हम भी कल को बाहर जाके अपने पेरेंट्स को रिप्रेजेंट करें, अपने कश्मीर को रिप्रेजेंट करें, अपनी लाइफ बने, क्या हमें वो हक नहीं है? तो मुझे उस टाइम लगा कि ये सारा का सारा एक गेम है, एक ये जो लोग हैं अपने बच्चों को फॉरेन पढ़ाते हैं, अपने बच्चों को दिल्ली पढ़ाते हैं, अपने बच्चों को डिफरेंट कंट्रीज में पढ़ाते हैं, एजुकेशन दे रहे हैं उनको, बट हमारे लिए आज़ादी है। और वो आज़ादी वो जो हम करते थे और उन उस चीज़ से उनको क्या होता था, इनका बिजनेस बनता था। और यही चलते चलते यहाँ के युवाओं में ये बहुत टाइम लगा। और मुझे भी इस टाइम, मतलब जब मैंने देखा ये, मैं टोटली कंफ्यूज हो गया कि ये हो क्या रहा है, इसने क्यों बोला इसको। तो उस टाइम मैंने अपने भाइयों को बोला कि एक काम करिए, आप घर जाइए, हम घर पे बैठेंगे। तो उसी दौरान मेरा 2014 में ट्वेल्थ क्लियर हो गया and I join college, government degree college Baramulla. तो जब मैंने ज्वाइन किया था, मेरी हाइट थोड़ी लंबी है, तो वहां पे एक टीचर ने हमें बोला आप ज्वाइन करो, आपकी हाइट अच्छी है तो आप ज्वाइन कर लो। सो, मेरा कोई कंसेप्ट नहीं था मैं कहाँ जा रहा हूँ, किस लिए जा रहा हूँ। तो उन्होंने बोला, हमने परेड कराई, तो हमें एक बहुत सारी चीज़ें सिखाई कि दैट क्या होता है, यूनिटी होती है किसे बोलते हैं, डिसिप्लिन किसे बोलता है, कि अनुशासन कैसे किसे बोलते हैं, आपको कैसे चलना है। तो उसी दौरान 2015 में हमारा यहाँ पे एक कैंप होता है रिपब्लिक डे पे। मैं मुझे रिपब्लिक डे और मुझे ये पता था हमें आज़ादी चाहिए, आज़ादी के बगैर मुझे कोई कंसेप्ट नहीं था कि कोई आज़ादी है या हम फिफ्टीन अगस्त सेलिब्रेट करते हैं या ट्वेंटी सिक्स जनवरी हम सेलिब्रेट करते हैं, हमें पता ही नहीं था। जब मैं वहां पे गया तो पूरे हमें देखा कि बहुत सारे बच्चे वहां पे रिपब्लिक डे सेलिब्रेट कर रहे हैं। वहां पे हमारा मतलब हमें नहीं पता था कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ India क्या था, हमें कोई कंसेप्ट ही नहीं था। हमें यही पता था कि पत्थर मारो, मर जाओ, शहीद हो जाओ, मुजाहिद बन जाओ, गन उठाओ, यही हमारे रोल मॉडल है। और इसी के मैं आपको और एक बात बताना चाहूंगा कि that once एक बार क्या हुआ कि दैट एक चीज थी कि दैट हमें कोई हीरो बना ही नहीं आज तक। मेरे दिमाग में कोई उस टाइम कोई कंसेप्ट ही नहीं था कि कोई हमारा हीरो है जिसको हम बोल सकते कि वो हमारा हीरो है। वंस मेरा एक कजन था, एक 2014 में यहाँ पे एक इलेक्शंस हो रहे थे, असेंबली इलेक्शंस इन कश्मीर। उस टाइम पे क्या हुआ था कि एक सिक्योरिटी की गाड़ी बहुत सारी आ रही थी, तो उसमें एक बड़ी गाड़ी होती है, उसको बोलते हैं कैस्पर, कैस्पर गाड़ी बोलते हैं उसको। तो वो बड़ी गाड़ी जो Street पेंटिंग करते थे वो शीशे वीशे टूट जाते थे। बट एट that time मेरे कजन और मेरे ने एक ही पत्थर मारा एंड एक ही शीशे पे लग गया एंड वो शीशा टूट गया। And seriously I am telling you guys that उस टाइम के बाद एटलीस्ट वन वीक के लिए मुझे हर तरह से अप्रिसिएशन, हर जगह से अप्रिसिएशन मिल रही कि दैट आपने ये किया। तो मेरा भी फील हुआ, अच्छा मैंने ये काम किया तो सब मेरे पास आ रहे, आपने ये किया, आप तो हीरो हो, मतलब सब मेरे बातें कर रहे थे। मुझे भी लगा कि मैं कुछ हूं, मैंने पत्थर मारा। अब नेक्स्ट टारगेट मेरा यही था कि मुझे गन उठाना है। और that incident, जो उससे पहले जो इंसिडेंट हुआ था, जो मौलवी साहब थे अपने बच्चों को जेई जेई और एंट्रेंस के लिए एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे थे एंड he slapped his son. तो मुझे भी लगा कि मेरे दिल पे ये लगा कि मेरा भाई जो मेरे साथ ये कल कोई एग्जाम के लिए नहीं जा सकता है, मेरा भाई जो डॉक्टर के लिए वो डॉक्टर डॉक्टरी के लिए नहीं जा सकता था। तो वो I think वो इंसिडेंट मेरी लाइफ चेंजिंग इंसिडेंट था। When I joined college at that time what happened, जब मैंने एनसीसी के लिए वो परेड के लिए गया था एंड वेयर I met एक एसएसपी हुआ करते थे वहां पे, his name is Imtiaz Hussain. तो जब मैं परेड खत्म हो गई तो वो सारे सबके सामने आए, तो लोग इंटरेक्ट करने लगे उनके साथ। सो, उस टाइम क्या हुआ कि दैट हमें लगा कि शायद मुझे ये कंसेप्ट था कि शायद ये हमारे दुश्मन है, ये ये पुलिस वाले जो बड़ा जाति करते हैं, ये हमें अरेस्ट करते हैं, वो करते हैं, ये करते हैं, हमें नहीं पता ये ऐसे भी बात करते हैं। जब हमने उनसे इंटरेक्ट किया तो ही टोल्ड मी that आप एक काम करें, आप आ जाइए मेरे से ऑफिस में मिल लेना। सो, मैंने उनसे उनका नंबर ले लिया और what happened, जब मैं next day next two days के बाद मैं उनसे मिला, उस टाइम सैटरडे तो सैटरडे को एनसीसी वो था, तो दो दिन के बाद नेक्स्ट वीक मैं उनसे मिला। एंड जब मैं उनके ऑफिस में गया, मेरा दिमाग में ये चल रहा था कि मैं जाऊंगा वहां पे, वो चलाएगा वहां से, पता नहीं कैसे बात करेगा, शायद उनको पता है कि मैं स्टूडेंट पेल्टर था पहले। I remember that day जब मैं उनसे मिला and I was not expected that उनसे वो रिस्पॉन्स uh, मुझे मिलेगा। जब मैं उनसे मिला I was totally shocked that ये मेरे से ऐसे कैसे बात कर सकते, इतना बड़ा you know district SSP, इतना बड़ा ऑफिसर मेरे से कैसे बात कर सकता, ऐसे कैसे कर सकता है, ये मुझे डायरेक्टली मुझे विश कर रहा है, मुझे बैठने के लिए बोल रहा है, ये मुझे ये बोल रहा है कि आप चाय चाय पियो, चाय के साथ मुझे केक आ रहे हैं। एंड I like totally उनसे बात करके मुझे लगा कि नहीं, ये पुलिस वाले ऐसे होते हैं। तो मेरा डायरेक्टली जो जो नैरेटिव मेरा था वो टोटली चेंज हो गया। एंड मुझे इससे पहले जो नैरेटिव बताया जाता था, मैंने कभी बिलीव में जितने भी जो युवा है कश्मीर के, उनको जो पढ़ाया जाता, उनको जो बताया जाता था, वो टोटली डिफरेंट था। और हमने कभी इस पे, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट, मैं अपने भी उस टाइम मैंने सोचा कि मैंने कभी you know ऐसा कोई क्यों नहीं किया मैंने डायरेक्टली उनसे बात की, मैंने कभी ऐसा you know I can say that investigate नहीं किया कि दैट ऐसे होते या नहीं होते, बट मैंने सुना था, जो बंदा बोलता था मैंने उनको उनके बारे में सुना था ये ऐसे होते हैं, बट एक्चुअल में मैं पहली बार इनसे मिला था। एंड जब मैं उनसे पहली बार मिला, I was totally shocked कि ये ऐसे है। तब मैंने देखा, जब उनसे बात की मैंने, उन्होंने पोलाइटली कैसे बात की, मुझे गाइड किया, बोला कि दैट एक काम कर लेते, लेट्स मेक अ प्लान, एक एक इवेंट एक रखो आप, इंटरेक्शन एक रखो जहां पे हम आपसे बात करें डायरेक्टली, कोई बीच में नहीं होगा, आप एक इवेंट रखो जहां पे हम डायरेक्टली बात कर सकते। I remember that twenty eight February फिर हमने एक इवेंट रखा, हमने डेट फिक्स किया बहुत टाइम के अरसे के बाद, हमने 28 फरवरी 2018, उससे पहले हमने क्या किया, उन्होंने हमें शॉर्ट हमारे जो लड़के थे हमने ग्रुप बनाया कि दैट फिर हम एक दो इंटरेक्शन उनके साथ हमारी इम्तियाज हुसैन साहब से हुई, तो मुझे दिमाग में यह आया कि दैट अगर मुझे बनना ही है, इससे पहले जो दिमाग में होता था कि ना मुझे बड़े होके जो गन उठाता है मुझे वैसा बनना है, मुझे वो रोल मॉडल चाहिए कि जो गन उठाता है और फिर ऐसे जाके फिर वो जहाद मर जाता है, तो मेरा दिमाग वो था कि दैट वो हमारा रोल मॉडल है। जब मैं एसएसपी एसएसपी बारामूला उस टाइम के जो इम्तियाज हुसैन थे, जब मैं उनसे मिला मुझे लगा कि नहीं, यही मेरे रोल मॉडल है, मुझे बड़े होके यही बनना है जो इम्तियाज हुसैन आज इस चेयर पे बैठे हैं, जो कि यहाँ की जहां यहाँ लोगों से बात करते हैं, लोगों के साथ इंटरेक्ट करते हैं, किस तरह से लोगों की हेल्प करते हैं, किस तरह लोगों को समझाते हैं, मुझे ये बनना है। मुझे I remember that thing, उसने मुझे बात उसने मुझे एक बात बोली कि दैट वजाहत, दो चीजें हैं लाइफ में, सबसे बड़ा जो मुश्किल काम है यहाँ पे वो है जीना, और सबसे बड़ा जो आसान काम है वो है मरना। मैंने बोला सर कैसे आप क्या आप कैसे बोल सकते हो कि दैट सबसे बड़ा काम मरना है? तो ही टोल्ड मी दैट अगर कोई मरना इतना आसान है, अगर आप कहीं पे झेलम पे जाओगे, वहां पे छलांग मारोगे हो गया, आपने जहर खा लिया तो आप मर गए, तो कोई आ, मतलब इतना आ, मतलब छोटा काम है और इतना आसान काम है, आप कभी भी कुछ ये कर सकते हो। बट सबसे बड़ा काम है जीना, और सबसे उससे भी ज्यादा आ, का, बड़ा काम है जीना और उसके साथ साथ दूसरों की मदद करना, कुछ कंट्रीब्यूट करना अपने सोसाइटी के लिए। और वो बात मुझे अभी भी याद है और दिमाग में बनाया कि दैट मुझे लाइफ में जीना है और लाइफ में अपने लिए नहीं जीना, बाकियों के लिए नहीं जीना है। वो ऐसे लड़के जो रेडिकलाइज हुए, जिन लोगों को गलत रास्ता पढ़ाया गया, जिनको गलत रास्ता दिखाया गया, उनको सही रास्ता दिखाना है। जैसे मैं इस रास्ते से निकला हूं, वैसे ही उनको इन इवेंट्स में, इन, अ, काउंसलिंग इवेंट्स में लाके इंटरेक्शन करके उनको बताना कि दैट रियलिटी क्या है। They are our saviours, they are our own people, we are one. ये मकसद लेके हमने एक ऑर्गेनाइजेशन स्टार्ट की जिसका नाम था save youth save future foundation. और हमें नहीं लगा था कि दैट हम आगे जाएंगे। उस टाइम ये सोचा था कि दैट कुछ ही इवेंट्स करेंगे, इंटरेक्शन इवेंट करेंगे। I remember 28 फरवरी 2018 हमने शेरवानी हॉल बारामूला में एक इवेंट रखा जहां पे मोर देन 400 यूथ, गर्ल्स प्लस बॉयज सभी आ गए, जो स्टोन पेल्टर भी थे, जो रेडिकलाइज भी हुए थे, जो गाली भी देते थे, एंटी नेशनल एलिमेंट्स भी थे वहां पे, वो डेफिनेटली आ गए। The said officer Imtiaz Hussain Mir वो वहां पे आए, उनसे डायरेक्टली बात की। एंड जब उनसे डायरेक्टली बात की तो जो वहां के लड़के, उनका नैरेटिव ही चेंज हो गया। ऐसे ऑफिसर है जो मेरा जो गलत ये नैरेटिव था, जो गलत सोच थी मेरी कि नहीं ये गलत है, जब उन्होंने उनसे बात की उनको भी लगा कि ये तो गलत है, और सब आए जब उनसे बातचीत की और सब उनसे वो जो 400 लड़के थे उनमें से मोर देन 200 लड़के हमारे से जुड़े और हमारी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़े कि बोला हमने भी काम करना है, हमने भी जीना है, हमने भी कुछ डिफरेंट चीजें करनी है। जब धीरे धीरे हमने उनसे बात की तो डिफरेंट, अ, जब हम कारवां बढ़ता गया तो और भी लोग जुड़ते गए, और भी मेंटर्स हमारे लिए, हमा-, मेरी, हमारी लाइफ में आ गए। मैं और एक एग्जांपल देता हूं कि दैट ब्रिगेडियर, अ, उनका नाम था गिरीश कालिया सर, जो बारामूला में थे, उनके एक कैप्टन थे, कैप्टन आ, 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 कैप्टन अंकुर और मेजर सुशील। जब उनसे बात होती, जब हमें ये एग्जीक्यूट करने होता था, ये प्लान्स हमें एग्जीक्यूट करना, जब हमें लड़कों के साथ इंटरेक्शन करना होता था, दे वर द पीपल जो उन्होंने हमेशा गाइड किया, जिन्होंने मुझे बोला कि ये बुक्स पढ़ो, जिन्होंने मुझे बुक्स प्रोवाइड की, जिन्होंने मुझे जब भी कहीं जाना होता था तो उन्होंने मुझे हमेशा हेल्प की। मुझे लगता कि दैट ये स्टोरी जो है इट्स टोटली डिफरेंट। जो एक नैरेटिव था कि दैट जीना हमें बस मरना ही है, हमें दिमाग में यही बताया गया कि हमें मरना है, हमें दिमाग में यही ब-, बताया गया कि हमें स्टोन पेल्टिंग करनी है, हमें यह बताया गया कि दैट आपको जन्नत में जाना है, बट ये नहीं बताया कि दैट जो लोग अपने बच्चों को पढ़ाते थे, ऑफिसर बनाते थे, आ, आ, डॉक्टर्स बना, बनाते थे, वही लोग हमें, हम, हम पे राज करते थे, हमें ये बढ़ाते, हम, हम लोगों को मरवाते थे और हमें, हमारे मरने पे वो बिजनेस करते थे और हमें, हमारे मरने पे उनको पैसा मिलता था। तो सबसे बड़ी बात जब हमें ये एहसास हुआ कि दैट सही क्या और गलत क्या है, तब जाके हमने ये इनिशिएटिव लिया कि save youth save future foundation हमने स्टार्ट किया। और पहले हमने बारामूला में स्टार्ट किया, फिर हमने पूरे कश्मीर में, और मकसद यही था, जो वजाहत जैसे लोग थे, जो वजाहत जैसे लोग थे जो काम करते थे, जिनका कोई ड्रीम ही नहीं था, जिनका कोई मकसद ही नहीं था, उनको समझाना कि दैट जो आपके ड्रीम्स है, अपने ड्रीम्स बनाओ, अपने लिए कुछ ऐसा करो कि दैट आपकी वजह से किसी और को फायदा मिले। ये हमने सीखा और पूरे कश्मीर, बारामूला से निकल के पूरा नॉर्थ कश्मीर हमने देखा, काम किया, फिर साउथ कश्मीर से हमें लोग जुड़ने लगे। फिर आज अगर आप देखोगे पूरे साउथ कश्मीर में, अगर आप देखोगे पूरे कश्मीर में हमारे मेंबर्स है, हमारे ऑफिस है। और मकसद यही है कि दैट जितना हो सके अपने कश्मीर के लिए कंट्रीब्यूट करे, कश्मीरियत के लिए कंट्रीब्यूट करे और इस जो इंसानियत के लिए कंट्रीब्यूट करे, जो एक एक I can say that जो हमें जहालत सिखाई जाती थी, जो हमें एक प्रोपागेंडा के लिए हमें वो दबाया जाता था, जो हमें गलत चीजें, जो हमें uh, गलत चीजों के लिए ये बुरगलाया जाता था, उन चीजों से हमें दूर जाइए। और मैं आज के जो जब हम काम करते हैं, मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, हर इंसान को, हर यूथ को, अपने भाई को बोलता हूं, आज भी मैं इस मंच की तरफ से जब आज यहां पे अगर हम बात करते हैं कि दैट आज मुझे जोश टॉक्स में एक मौका मिला, एक फॉर्मर स्टूल पेल्टर आज यहां पे जोश टॉक्स में आ गया, फॉर्मर स्टूल पेल्टर, मुझे कभी देखा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि मैं कश्मीर से बाहर जाऊंगा, पूरे India में, ना कि पूरे India में, वो फॉर्मर स्टूल पेल्टर आज इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन यूरोपियन यूनियन, उनके साथ हमें काम करने का मौका मिला। तो मुझे लगता है कि आपकी जो ड्रीम्स है, अगर आपकी नीयत से सीधे, आपके ड्रीम्स इतने होंगे कि दैट इतने अच्छे होंगे कि दैट आपका ये होगा कि दैट हमने कि अपना कंट्रीब्यूट, हमने कंट्रीब्यूशन करना ही करना है अपनी सोसाइटी के लिए, अपने कश्मीर के लिए। मैं नहीं बताता हूं कि आप पत्थर मत उठाइए, मैं बोलता हूं कि आप पत्थर उठाइए, आप पत्थर उठाइए, बट उन बैरिकेड्स को तोड़िए जो अपने सपनों के बीच में आते हैं, जो आपके करियर के बीच में आते हैं, जो आपके उन सपनों के बीच में आते हैं जो आपके पेरेंट्स ने देखा, जो आपके मॉम डैड ने देखा, जो आपने देखा, जो आपके फैमिली ने देखा। आप उन लोगों को पत्थर, आप उन लोगों को पत्थर मारिए जिन्होंने जो गलत सोच रखते हैं और ये सोच रखते हैं कि दैट यहां पे कश्मीर में वही वॉलेंस रहे। आप उन लोगों को पत्थर मारे कि जिन्होंने हमेशा कश्मीर की आ, आ, क्या कश्मीर की बर्बादी के लिए काम कर रहे हैं और जो करते थे और करते हैं, उनके लिए आप पत्थर उठाइए। मैं समझता हूं कि जब आप एक ही काम करें, आप अपने लिए उन लोगों को पत्थर मारे कि जो आपके ड्रीम्स के बीच में, आपके सपनों के बीच में आते हैं। तो यही आज इस शो का मैं आज यहाँ यहाँ पे आया हूं कि दैट यही एक एक मेरा मैसेज है कि दैट अपने kashmiri युवाओं के लिए कि that make yourself, अपने आप को बनाओ, अपने फैमिली को प्राउड कराओ और अपने जो माँ बाप है उनके सपनों पे आ जाओ। और कोई माँ बाप ये नहीं चाहता कि वो अपनी बच्चे की बॉडी देखे, कोई माँ बाप ये नहीं चाहता कि अपनी बच्चे की कोई वो बॉडी देखे या कोई उस जख्मी हालत में देखे या गलत रास्ते पे देखे। यही एक यही एक मैसेज है कि मैं आपको बोल रहा हूं कि दैट अपने माँ बाप को प्राउड फील कराइए, अपने माँ बाप के लिए कुछ करे और अपने कश्मीर के लिए करे और इंसानियत के लिए कुछ करे।
बहुत अच्छा वीडियो और बहुत ही समझने और समझाने वाला वीडियो है। आ, अपने कश्मीर के लिए करें, अपने मुल्क के लिए करें, इंसानियत के लिए करें, अपने देश को सर्वोपरि रखें। और जैसे कि इसमें Wajahat Farooq Bhat साहब ने जो पूरा बताया है ये वाक़या, और इस तरह लोगों ने समझा है चीज़ों को कि कई जगह लोग प्रोटेस्ट के लिए जो बुलाते हैं, जो लीडर्स बन के उभरते हैं और बुलाते हैं प्रोटेस्ट के लिए, उनके खुद के बच्चे आप देखिए कभी किसी पत्थरबाजी में किसी तरह के गलत काम में मुलव्विस नहीं होते हैं, लेकिन वो बहुत बड़ी भीड़ को इकट्ठा कर लेते हैं और आज़ादी आज़ादी का नारा लगवाते हैं, ये ख्वाब दिखाते हैं। तो आज तक समझ नहीं आया ये कौन सी आज़ादी। तो Wajahat Farooq Bhat साहब की ये पूरी वीडियो देखने के बाद एक कश्मीरी पत्थरबाज को देशभक्ति के मायने क्या है और उन्होंने सही मायनों में बताया। देश के लिए उनका जज्बा, इस देश के लिए उनकी मोहब्बत जो उनके अंदर पैदा हुई वो तभी हुई जब उन्होंने अपने इल्म का दायरा बढ़ाया, उन्होंने सोचा इस बारे में। और इम्तियाज़ हुसैन साहब, जिनके बारे में मैं काफ़ी सुन चुकी हूँ, बहुत मदद कर रहे हैं वो वहाँ पर, स्पेशली जो कश्मीर के युवा हैं उनको जिस तरह से ब्रेन वॉशिंग की गई है, उनको आज़ादी, जिहाद, जन्नत, ये तमाम ख्वाब दिखाकर जिस तरह से उनको भटकाया गया है, तो इम्तियाज़ हुसैन साहब बहुत अच्छे से गाइड कर रहे हैं और वो बता रहे हैं कि आप गलत रास्ते जा रहे हो, इससे ना ही आप अपने मुल्क का, ना ही अपने आप पेरेंट्स का, ना ही अपना नाम कर रहे हो, बल्कि इससे आप सबका नाम ख़राब कर रहे हो, इससे आप अपना फ्यूचर ख़राब कर रहे हो। और ऐसे बहुत सारे युवा हैं जिनको इम्तियाज़ हुसैन साहब और उनके जैसे और आ, हमारे मुल्क में जो सिक्योरिटी फोर्सेस में हैं, जो कश्मीर में ग्राउंड लेवल पर काम कर रहे हैं, वो अपनी जान की बाजी लगाकर इस तरह से आगे युवाओं के लिए आगे आ रहे हैं निकलकर। तो बहुत ही अच्छा वीडियो लगा ये। पूरा वीडियो देखने के बाद आप भी इस बात को समझ गए होंगे जो एक नैरेटिव सेट कर दिया जाता है। और kashmiri युवा बचपन से, उनके दिमागों में ऐसा नहीं कि अचानक डाल दिया गया होगा, नहीं, बचपन से वो चीज़ हम देख रहे हैं। वो बहुत सारे इस तरह के इंटरव्यूज़ भी अब सामने आए हैं कि बचपन से उनके दिमागों में ये चीज़ डाल दी गई थी कश्मीर में कि आपको आज़ादी चाहिए, आपको जिहाद करना है, आपको जन्नत मिलेगी और आपको इस तरह से मुल्क के ख़िलाफ़ जाना है। तो ये तमाम चीज़ें उनके दिमागों में बचपन से डाल दी जाती हैं और वही हमें Wajahat Farooq Bhat साहब ने खुलकर इसमें बताया है। तो वाकई इंसानियत को, अपने मुल्क को सर्वोपरि रखें, बाकी सारी चीज़ें जो भी आप हैं, जो भी आपका अकीदा है, जो श्रद्धा है, वो सब आपकी पर्सनल होनी चाहिए। उसको कभी भी अपनी देशभक्ति और अपनी अंदर की इंसानियत के साथ कभी मिक्स नहीं करना चाहिए। अच्छा, मैं कुछ कमेंट्स इस वीडियो के नीचे जो मैं पढ़ी वो मैं आपको ज़रूर पढ़कर सुनाना चाहूँगी। और वाकई अच्छा लगा देखकर कि इस मुल्क के जो मुस्लिम युवा हैं, जो मुस्लिम समाज है, वाकई उनमें वो जो उनके सोचने का दायरा है जो कि बहुत हद तक कब्ज़े में कर रखा है, इस तरह के हमारे जो सो कॉल्ड लीडर्स निकल कर आते हैं, जो हमारे बहुत बड़े रहनुमा बनते हैं, उन्होंने बहुत हद तक जो सोच है, जो हमारी दिमाग है, जो हमारी विचारधारा है, उस पर कब्ज़ा कर रखा है। तो मैं कुछ कमेंट पढ़ रही थी, पढ़कर बहुत अच्छा लगा, मैं आपके साथ भी शेयर करना चाहती हूँ वो कमेंट। जैसे इसमें मोहसिन कुरैशी साहब का एक कमेंट था, thank you for making the youth aware of the reality, all Indians should know humanity and nation first. Nilofar ने लिखा, every Kashmiri should watch this video, not every Kashmiri, every Indian, वो चाहे कश्मीर से हो, चाहे वो यूपी से हो, Bihar से हो, राजस्थान से हो, महाराष्ट्र से हो, किसी भी स्टेट से हो, किसी भी यूटी से हो, उन सबको ये वीडियो देखनी चाहिए और इन चीज़ों को समझनी चाहिए। हमारे खास करके मुस्लिम समाज को ये समझना चाहिए कि वो जो हमारे रहनुमा बनते हैं वो एक्चुअली में हमारे कोई रहनुमा नहीं है, वो सिर्फ ब्रेन वॉशिंग होती है। कश्मीर से लेकर पूरे मुल्क में सब जगह इसी तरह की चीज़ें चल रही हैं। और Wajahat Farooq Bhat साहब की ये वीडियो उसकी मिसाल देती है कि हाँ, ये तमाम चीज़ें हो रही हैं, अभी भी हो रही हैं।
अच्छा, उसके अलावा मोहम्मद शावेज़ लिखते हैं, मौलाना मौलवी ही असली वजह है नफ़रत फैलाने की, क्योंकि जैसे इसमें भी Wajahat Farooq Bhat साहब ने बताया कि जो प्रोटेस्ट के लिए जिन्होंने आह्वान किया, जो मौलवी साहब जिन्होंने सबको बुलाया, उनका खुद का बच्चा नीट जेईई की तैयारी कर रहा था, उनके खुद के बच्चों को इंजीनियर बनाना था उन्हें। और ऐसा ही हम सबका देखते हैं, जितने भी आप kashmiri लीडर्स का देखेंगे उन सबके बच्चे विदेशों में पढ़ रहे हैं, अच्छी एजुकेशन हासिल कर रहे हैं, अच्छी ज़िंदगी जी रहे हैं, कहीं उनका कोई नाम नहीं आता है स्टोन पेल्टिंग में, कहीं किसी तरह के क्राइम में उनका नाम नहीं आता, क्योंकि वो एक बहुत अच्छी बहुत उम्दा लाइफ उनको दी जा रही है। लेकिन जो kashmiri युवा हैं उनको हमेशा भटकाने, उनको गलत रास्तों पे ले जाने का काम बखूबी होता रहा है कश्मीर में। तो आ, अच्छा लगा ये वीडियो देखकर कि kashmiri युवाओं की आंखें खुलें, देखें। वो कमेंट में वहाँ देख रही थी जो कश्मीर से भी ताल्लुक़ रखते थे और पूरे मुल्क से ताल्लुक़ रखने वाले, ऐसे बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए और जहाँ उन्होंने इस बात को लिखा कि अपना मुल्क और इंसानियत सबसे ऊपर, बाकी तमाम चीज़ों को आप दोयम दर्जे का रखें, वो आप अपना पर्सनल रखें। और एक बहुत ज़रूरी बात जो आ, मैं हमेशा कहती हूँ कि कभी भी किसी के भी बहकावे में आकर, किसी बातों में आकर, किसी से इन्फ्लुएंस करके ख़ुद को कभी भी सड़कों सड़कों पर मत निकलिए, क्योंकि सड़कों पर बुलाना जो होता है ना, जो भीड़ तंत्र होता है, जो भीड़ होती है जो इकट्ठी जो, और उसकी जो लोग कहते हैं ना कि हम इसकी गारंटी ले रहे हैं, सब आइए आपके साथ ऐसा होगा वैसा होगा, तो किसी भी मामले में सड़कों पर आकर तोड़ फोड़ करना, पत्थरबाजी करना, आगजनी करना, ये कभी किसी मसले का हल नहीं हो सकता। लोकतंत्र में संवाद से तमाम समस्याओं का समाधान है, संघर्ष से नहीं। सो दोस्तों, आपके जो भी इस वीडियो के बारे में राय हो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अपना और अपने इस प्यारे मुल्क का ख्याल रखें, क्योंकि मैं ख़ुद एक मुस्लिम समाज से हूँ, मैं ख़ुद एक मुस्लिम परिवार से हूँ और मैं देखती हूँ लोगों को कितना आसान है भटकाना, उनके जहनों को तब्दील करना, उनकी सोच पर कब्ज़ा कर लेना। कुछ जो कमज़ोर कड़ियाँ हैं जिसमें से मजहबी चश्मा लगाकर या सियासत के नज़र से नफ़रत फैलाकर बहुत आसान है लोगों के जहनों पे कब्ज़ा करना। उससे बाहर हमें निकलना होगा, उस कैद से हमें बाहर निकलना होगा और हर एक चीज़ को बजाय मजहबी और नफ़रती चश्मा लगा के देखने की बजाय हमें अपने मुल्क को सबसे ऊपर रखकर, सर्वोपरि रखकर इंसानियत को तरजीह देनी होगी। हम इस मुल्क का बहुत कुछ भला कर सकेंगे और अपना खुद का बहुत भला कर सकेंगे। तो दोस्तों, फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। कमेंट में अपनी राय ज़रूर लिखें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएँ। इसलिए मैंने शुरू में ज़्यादा बात नहीं की और मैंने कहा भी था कि वीडियो की स्पीड इंक्रीज़ कर लीजिएगा, लेकिन वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और अपना और अपने इस प्यारे मुल्क का ख्याल रखिएगा। फिर मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।